नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल PKGURUJee में। आज के अपने इस वीडियो में हम विज्ञान से संबंधित कुछ प्रश्नों का यहाँ डिस्कस करेंगे। तो जिन प्रश्नों की हम यहाँ बात करेंगे चलिए उनको देख लेते हैं। इसमें जो हमारा पहला प्रश्न है कि फलों का वह प्रकार जिसमें लीची को रखा जाता है वह क्या है। ठीक है, लीची को किस फलों के प्रकार में रखा जाता है यह हमें बताना है। ऑप्शन ए डूप, ऑप्शन बी हेस्पेरिडियम, ऑप्शन सी नट और ऑप्शन डी एक बीजी बेरी। तो इसका जो सही आंसर है वह है डूप। ठीक है, तो जो लीची होती है उसको लीची को डूप क्षेत्र में रखा जाता है। ठीक है, अब डूप क्या होता है इसको हम पढ़ते हैं। तो लीची तो पहले क्या है, एक उष्णकटिबंधीय फल है। कैसा फल है? उष्णकटिबंधीय फल है। यह सौंप बेरी परिवार का सदस्य है और यह एक प्रकार का डूप है। अब डूप ऐसे फल को कहते हैं जिसके बाहरी छिलके और गूदे के अंदर एक सख्त गुठली होती है। ठीक है, तो उसको हम लीची बोलते हैं, जिसमें कि बाहरी छिलका और गूदा हो और उसके अंदर की जो गुठली हो वो बहुत ही सख्त हो, उसे हम बोलते हैं डूप। आगे बढ़ेंगे कि निम्न अधोभूमि उत्पादित सब्जियों में से कौन सी एक रूपांतरित जड़ है। ये हमें बताना है कि ये जो सब्जियां दी गई हैं इनमें से कौन सी एक रूपांतरित जड़ है। ऑप्शन ए आलू, ऑप्शन बी शकरकंद, ऑप्शन सी बंडा और ऑप्शन डी जिमीकंद। तो इसका जो सही आंसर है वह है शकरकंद। यानी शकरकंद जो है वह तना ना होके एक रूपांतरित जड़ है। यह आपको याद रखना है कि शकरकंद क्या है, एक जड़ है। आगे बढ़ेंगे कि जो शकरकंद है वह कोबालुबेसी कुल का एक वर्षीय पौधा है, पर यह अनुकूल परिस्थितियों में बहुवर्षीय सा व्यवहार कर सकता है। यह एक सपुष्पक पौधा है। इसकी रूपांतरित जड़ की उत्पत्ति तने के पर्वसंधियों से होती है जो जमीन के अंदर प्रवेश कर फूल जाती है। ठीक है, तो शकरकंद जो है वह जड़ के श्रेणी में आता है, ना कि तना की। यह आपको याद रखना है। आगे बढ़ेंगे कि निम्नलिखित पादपों में से किसका संग्रह अंग तना नहीं है। ठीक है, ये हमें बताना है कि किसका संग्रह अंग तना नहीं है। ऑप्शन ए गन्ना का, ऑप्शन बी अदरक का, ऑप्शन सी आलू का और ऑप्शन डी शकरकंद का। तो इसका जो सही आंसर है वो है शकरकंद का जो संग्रह अंग है वो तना नहीं है। इसका संग्रह अंग क्या है? इसका संग्रह अंग है जड़। ठीक है, आगे बढ़ेंगे कि गन्ना, आलू और अदरक तने का रूपांतरण है। ठीक है, गन्ना हो गया, आलू हो गया, अदरक, यह तने का रूपांतरण है, अर्थात इनका संग्रह अंग तना है। लेकिन जो शकरकंद होता है, शकरकंद का संग्रह अंग क्या होता है? जड़, जिसको हम कुंभी रूप बोलते हैं, और यह मूलांकुर से विकसित होता है।
आगे बढ़ेंगे कि अदरक तना है जड़ नहीं, क्योंकि, ठीक है, हमें बताना है कि अदरक जो है वह तना है लेकिन जड़ नहीं है, तो ऐसा क्यों है? ऑप्शन ए, यह खाद्य सामग्री को संग्रहित करता है। ऑप्शन बी, इसमें नोड और इंटरनोड होते हैं। ऑप्शन सी, यह मिट्टी में क्षेत्र रूप से बढ़ता है। और ऑप्शन डी, इसमें क्लोरोफिल की कमी है। तो इसका जो सही आंसर है कि इसमें नोड और इंटरनोड होते हैं, इसलिए जो अदरक है वह तना है, जड़ नहीं है। अब आगे बढ़ते हैं कि नोड एवं इंटरनोड का उपस्थित होना तने का विशेष लक्षण है। ठीक है, तने का एक विशेष लक्षण है कि उसमें नोड होते हैं और इंटरनोड होते हैं। क्योंकि अदरक में ये संरचनाएं पाई जाती हैं, अतः यह कहा जा सकता है कि अदरक तना है और जड़ नहीं है। आगे बढ़ेंगे कि निम्नलिखित में से कौन सा रूपांतरित स्तंभ है, ये हमें बताना है। ऑप्शन ए गाजर, ऑप्शन बी शकरकंद, ऑप्शन सी नारियल और ऑप्शन डी आलू। तो इसका जो सही आंसर है वह है आलू, यानी स्तंभ यानी कि तना, तो यह रूपांतरित तना है आलू। शकरकंद और गाजर क्या है, रूपांतरित जड़ें हैं, और नारियल क्या है, फल है। आगे बढ़ेंगे कि आलू एक अंतःभौतिक रूपांतरित स्तंभ कंद है जिसमें भोजन का संचयन हो जाता है और इसका प्रयोग भोज्य पदार्थों के रूप में किया जाता है। इसमें अनेक कलिकाएं पाई जाती हैं जो वृद्धि कर नए पौधे का रूप ले लेती हैं। कभी-कभी आपने आलू को देखा होगा तो आलू में छोटी-छोटी सी कलिकाएं निकल आती हैं, जो कि इसको हम आलू को लगा देते हैं तो आलू से ही एक नया पेड़ पौधा सॉरी बन जाता है। आगे बढ़ेंगे कि फलीदार पादपों की जड़ों में उपस्थित गांठों में पाए जाने वाले नत्रजन स्थिरीकरण जीवाणु कौन से हैं? ऑप्शन ए मृतोपजीवी, ऑप्शन बी पराश्रयी, ऑप्शन सी सहजीवी और ऑप्शन डी प्रोटोपघटनी। इसका जो सही आंसर है वह है सहजीवी, यानी जो फलीदार पादप होते हैं उनकी जड़ों में जो गांठें पाई जाती हैं, गांठों में होते हैं नत्रजन स्थिरीकरण करने वाले जीवाणु और वो कहलाते हैं सहजीवी। आगे बढ़ते हैं कि फलीदार पादपों की जड़ों में मौजूद गांठों में पाए जाने वाले विशेष जीवाणु राइजोबियम जो हैं वह सहजीविता का जीवन यापन करते हैं। ठीक है, उनका नाम है राइजोबियम और राइजोबियम जो है सहजीविता का जीवन यापन करते हैं। जहां एक और जीवाणु नाइट्रोजन यौगिकरण द्वारा नाइट्रोजन को नाइट्रेट में बदलकर पौधे को उपलब्ध कराते हैं, वहीं पर दूसरी ओर यह फलीदार पौधा यानी आवास तथा भोजन उपलब्ध कराता है। ठीक है, तो जो ये जो जीवाणु हैं यह दो प्रकार से इनका काम होता है कि यह नाइट्रोजन को नाइट्रेट में बदल, तो बदल देते हैं तो पौधे को उपलब्ध करा देते हैं। दूसरा, पौधे से इन्हें आवास भी मिल जाता है और यहीं से इनको भोजन मिल जाता है। ठीक है, तो यह सहजीविता का एक जीवन यापन करते हैं।
आगे बढ़ेंगे कि मटर पौधा है, कैसा पौधा है? ऑप्शन ए शाक, ऑप्शन बी पुष्प, ऑप्शन सी झाड़ी, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वह है शाक, यानी जो मटर है एक शाक पौधा है। आगे बढ़ेंगे कि मटर का पौधा एक द्विबीजपत्रीय शाकीय तथा एक वर्षीय पौधा होता है। इस पौधे का तना कमजोर होता है। ठीक है, अगर हम मटर के दाने को लेके फोड़ें तो वह दो पार्ट में बट बट जाएगा, इसलिए इसको बोलते हैं द्विबीजपत्री। अतः इसमें सहारे के लिए प्रतान पाए जाते हैं और यह लेगुमिनेसी कुल के अंतर्गत आता है। आपने अगर मटर का पेड़ देखा होगा, मटर का जो पौधा देखा होगा, तो उसमें इस, इस टाइप में लगे रहते हैं, क्योंकि इसका तना बहुत कमजोर होता है। तो इसका जो तना होता है ये अपनी एक्स्ट्रा जड़ों के लिए विख्यात होता है, यानी इसमें एक्स्ट्रा प्रतान पाए जाते हैं जो कि इसके सहारे के लिए होते हैं। आगे बढ़ेंगे कि तना काट आमतौर पर किसके प्रवर्धन के लिए प्रयोग किया जाता है। ठीक है, तना काट किसके लिए प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन ए केला, ऑप्शन बी गन्ना, ऑप्शन सी आम और ऑप्शन डी कपास। तो इसका जो सही आंसर है वह है गन्ना। आपने देखा होगा कि गन्ने का कोई भी अगर हम गन्ना ले लें तो जब इसकी बोया जाता है तो उसको पार्ट पार्ट में कट कट करके इसको लगाया जाता है, जिसको हम बोलते हैं तना काट। और तना काट का प्रयोग किया जाता है गन्ने को लगाने के लिए। आगे बात करेंगे कि गन्ना जो है यह ग्रामिनी कुल के अंतर्गत आता है, जिसका तना काट आमतौर से कायिक प्रवर्धन के लिए प्रयुक्त किया जाता है। इसका तना ठोस एवं संधिबद्ध होता है, जिसमें पर्व तथा पर्व संधियां पाई जाती हैं। आगे बढ़ेंगे कि लौंग क्या है। ठीक है, जो लौंग हम खाते हैं, लौंग और इलायची जिसको हम बोलते हैं खाने में, तो ये हमें बताना है कि लौंग क्या है। ठीक है, इस प्रकार की फूल नुमा होती है, लौंग होती है। ऑप्शन ए तना की गांठें, ऑप्शन बी जड़ की गांठें, ऑप्शन सी बंद कलियां और ऑप्शन डी बीज। तो लौंग क्या होती हैं? यह एक प्रकार की बंद कलियां होती हैं, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका सही है। आगे बढ़ेंगे कि लौंग बंद कलियां या पुष्प कलिका हैं। ठीक है, ये बंद कलियां या पुष्प कलिका हैं जिनका उपयोग भोज्य पदार्थ, दांतों के दर्द निवारक इत्यादि में किया जाता है। लौंग के पौधे का वानस्पतिक नाम साइजिजियम एरोमेटिकम है, जो कुल मिटेसी के अंतर्गत आता है। इसका वानस्पतिक नाम है साइजिजियम एरोमेटिकम। इसका जन्मस्थल इंडोनेशिया को माना गया है तथा इसका प्रयोग समस्त विश्व में किया जाता है। यह एक सदाबहार वृक्ष है जिसकी ऊंचाई 10 से 20 मीटर तक होती है। इसकी पत्तियां बड़ी तथा अंडाकार होती हैं। Thank you दोस्तों, इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।